जय श्री राम, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है Filmy Dose में। और मैंने फिल्म देखी है Waltair Veerayya और इस फिल्म का मैं रिव्यू करने वाला हूं। तो अगर आप सभी को भी ये फिल्म देखनी है तो उससे पहले मेरा रिव्यू ज़रूर देख लेना, ताकि आप सभी को पता चल सके क्या ये फिल्म आपके देखने लायक है या नहीं। तो शुरू करते हैं हमारी आज का रिव्यू। सबसे पहले मैं इस फिल्म की कहानी के बारे में बात करूंगा। तो ये कहानी है Waltair Veerayya नाम के एक मछुआरे की, जो कि एक स्मगलर भी है और उससे जरूरत है 25 लाख रुपयों की। तभी उसके पास एक कस्टमर आता है जो मलेशिया से सोलोमन सीजर नाम के एक ड्रग डीलर को किडनैप करके लाने की डील करता है और वीरैया इस काम के लिए हाँ भी कर देता है। फिर वीरैया एंड टीम निकल पड़ती है मिशन पर। उसके बाद क्या होगा उसके लिए तो आपको ये फिल्म देखनी पड़ेगी। इस फिल्म का हिंदी प्रीमियर आज रात 8 बजे होगा Sony Max पर। ऊपर से इस फिल्म का क्रेज भी अच्छा खासा है Chiranjeevi और Ravi Teja की वजह से। चलो बात करते हैं इस फिल्म के पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। मूवी का जो फर्स्ट हाफ है वो काफ़ी एंटरटेनिंग है। इसमें आपको action, comedy, drama, over acting, मेरा कहने का मतलब है इसमें जो एक्टर्स की एक्टिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है।
नहीं, झूठ बोल रहा है।
No, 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 I'm telling you.
Chiranjeevi का एंट्री सीन काफ़ी अच्छा है, जो बिल्डअप किया जाता है सही में वो अच्छा है। पर हाँ, Ravi Teja का जो एंट्री सीन है ना वो Chiranjeevi की एंट्री सीन से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। वो आराम से मात देता है Chiranjeevi के एंट्री सीन को। अब ये मत समझ लेना कि मैं Ravi Teja का फ़ैन हूँ इसी वजह से Chiranjeevi की एंट्री को मैं कम बता रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अब जो मुझे लगा मैं वही बता रहा हूँ। जितने भी लोग फिल्म को Ravi Teja के लिए देखेंगे उनको मैं एक बात ज़रूर बता दूं, Ravi Teja की एंट्री को सेकेंड हाफ में रखा गया है, मतलब पूरे 1 घंटे 16 मिनट बाद। मूवी का जो बैकग्राउंड स्कोर है वो अच्छा खासा है, इतना दमदार भी नहीं है कि जो गूज़बम्प्स आ जाएं। और यहाँ भी Chiranjeevi से ज़्यादा Ravi Teja वाले म्यूजिक की थीम मुझे बहुत अच्छी लगी।
देख तू, अब देख तू, अब दे, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख क्योंकि मैं बहुत दिनों से तेरा, अब मैं तेरा बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। हेलो।
और जो Ravi Teja की स्क्रीन प्रेजेंस है वो भी यार इस फिल्म में काफ़ी बढ़िया है। उनकी बाकी मूवीज से मुझे जो इस फिल्म का कैरेक्टर है वो मुझे काफ़ी पसंद आया। फर्स्ट हाफ का जो स्क्रीन प्ले है वो ठीक ठाक है और क्लाइमैक्स में जो कोर्ट रूम वाला सीन है वो भी इस फिल्म में अच्छा खासा दिखाया गया है। ये तो हो गई भाई मूवी की अच्छी चीज़ें। अब बात करता हूँ मैं उन चीज़ों के बारे में जिनकी वजह से मेरा हो गया था सरदर्द। इतनी लंबी पिक्चर भाई, 2 घंटे 37 मिनट की ये मूवी है जिसमें 4 गाने हैं। मानता हूँ ये फिल्म मास मसाला एंटरटेनमेंट के लिए है, पर गाने वहां डालो यार जहां जरूरत हो। कहीं पर भी गाना बजा रहे हैं। एक गाना तो भाई जब बजा देते हैं जब फिल्म का बिल्कुल एंड आने वाला है, क्या मतलब है भाई। अब मत बजाओ, अब सीधा क्लाइमैक्स दिखाओ और खत्म करो। पर नहीं, इन्हें तो थोड़ा रोमांस दिखाना जरूरी है, उसके बिना तो भाई मजा ही नहीं आता इनको।
Control, control Uday.
Chiranjeevi का स्वैग लेवल दिखाने के चक्कर में उनसे आजकल ओवर एक्टिंग करवाने लग गए हैं डायरेक्टर्स। देखो यार, Chiranjeevi sir का मैं भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, पर ये हकीकत है कि आजकल उनसे फिल्मों में ओवर एक्टिंग ज़्यादा करवाते हैं। सच में काफ़ी बार मुझे लगा कि ओवर एक्टिंग चल रही है यहाँ पर, पर चलो कोई नहीं भाई।
इस घर में घुसना नहीं।
ऊपर से Chiranjeevi के लिए दो दो रोमांटिक ट्रैक्स, वाह भाई वाह, क्या जरूरत है लव एंगल दिखाने की। साफ साफ पता चल रहा है कि ये लव स्टोरी फिट ही नहीं बैठ रही है। Chiranjeevi कहाँ, Shruti Haasan कहाँ। Chiranjeevi भी अगर बाल्या के रास्ते पे निकल पड़ेगा तो बाल्या क्या करेगा?
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
अगर सीनियर एक्टर्स को मूवी में कास्ट किया जा रहा है तो मेरे हिसाब से लव एंगल ना ही रखा जाए तो ही अच्छा है। और अगर रख रहे हो तो यार क्रिंज रोमांस बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, उसको देखकर हंसी आती है मुझे, मैं तो सच कह रहा हूँ। और आधी पिक्चर तो इन्हीं चीजों की वजह से लंबी हो जाती है खामा खामे। एक यार Shruti Haasan के बारे में तो बात करनी बनती है। Shruti Haasan भी आजकल ओवर एक्टिंग ही करती है फिल्मों में, चाहे वो वीरा सिम्हा रेड्डी हो या फिर Waltair Veerayya, दोनों में ही उनको ऐसा रोल मिला है जिस रोल की कोई जरूरत ही नहीं थी। अब मैं डायरेक्टर को कोसूं या फिर Shruti Haasan को, ये तो खैर समझ नहीं आ रहा, पर सही में इनका जो रोल था दोनों ही फिल्मों में वो ज़बरदस्ती डाला गया है, बस एडिशन किया गया है। अब मैं जानता हूँ कि डायरेक्टर सोचता होगा रोमांटिक भाई पार्ट ज़रूरी है, तो उसको भी वो लोग डालते हैं, पर ना ही रखें तो अच्छा है। कम से कम एक ऐसा रोल दो भाई Shruti Haasan को जिसमें वो डिजर्व करती है, पर नहीं, इसी चक्कर में वो भी ओवर एक्टिंग कर रही हैं। अगर मैं बात करूं स्टोरी लाइन की तो वो भी दस साल पुरानी है, जिसको आराम से कोई भी प्रेडिक्ट कर लेगा। फिल्म में एक्शन सीन्स भी काफ़ी हैं, पर उनको देखने में इतना मज़ा मुझे नहीं आया। Ravi Teja के एक्शन सीन मुझे काफ़ी अच्छे लगे।
मैं आ जाऊं क्या अपनी पर? अब मैं बोलता हूं तेरे को, मिल मेरे को कई बार।
ओवरऑल मेरी तरफ से ये एक एवरेज फिल्म है और ये फिल्म ज़्यादा अच्छी हो सकती थी अगर इस फिल्म की लेंथ को ज़्यादा लंबा ना किया जाता और अगर सॉन्ग्स अच्छे खासे होते सुनने वाले तो ठीक रहते। और भाई हाँ यार, आजकल जो सीनियर एक्टर्स का ये रोमांस दिखाया जाता है ये बंद करवाओ भाई, नहीं देखा जाता।
बंद करो हाथ जोड़ के मैं मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
अगर मेरी मानो तो Chiranjeevi और Ravi Teja के फैंस के लिए एक ट्रीट है, बाकी सब अपने एंटरटेनमेंट के लिए इस फिल्म को एक बार देख सकते हो और बाद में भूल सकते हो। मैं इस फिल्म को दस में से साढ़े पाँच की रेटिंग देना चाहूंगा। होप्स हो कि आप सभी को मेरे आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी ओपिनियन भी जरूर बताइएगा इस फिल्म को लेकर। तो मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.